सर्दियां हों और methi ka paratha ना खाएं, ये नहीं हो सकता। तो आज मैं बनाऊंगी methi ka paratha, वो भी लच्छेदार। तो लच्छे वाला, लेयर्स वाला हम बनाएंगे methi ka paratha बहुत आसान तरीके से। तो देखिए मैंने किस तरीके से ये इतना सॉफ्ट और लच्छेदार पराठा कैसे बनाया है। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ले लिया है हरी मेथी, और हरी मेथी को अच्छे से पहले मैंने साबुत धो लिया था, पत्ते पत्ते निकाल कर और उसको बारीक बारीक इस तरीके से काट लिया। काटने के बाद मैंने इसको आधा घंटा छन्नी में रह, रहने दिया ताकि इसका पानी सारा निकल जाए। और जैसे ही आधे घंटे के बाद पानी सारा निकल गया, फिर मैंने इसको एक प्लेट में रखा है और इसके ऊपर डालूंगी मैं अजवाइन। तो मैंने अभी ये कम मेथी ली है तो मैं वन फोर टीस्पून अजवाइन डाल रही हूँ। आप लोगों को ज़्यादा अच्छी लगती है, थोड़ी ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर मैंने इसके ऊपर डाली है रेड चिली पाउडर, तो वन फोर टीस्पून ही रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ और साथ में ही डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक डाल देंगे और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। और ये आपने सामान तभी डालना है जिस समय आप पराठा बनाने लगे। पहले बना के रखेंगे तो पानी निकल जाएगा मेथी में से, क्योंकि हम नमक डालते हैं। तो इधर ये आटा भी तैयार है। जैसे हम सॉफ्ट आटा पराठों के लिए गूंथते हैं वैसे ही आटा गूंथना है। और जितना बड़ा लोई हम जो पराठे के लिए लेते हैं, चपाती से थोड़ी बड़ी लेते हैं, तो उतनी ही बड़ी हमने लोई ले ली है। और अब हम इसको बेल लेंगे एक बड़ी रोटी के आकार में। तो इतनी बड़ी मैंने बेल ली है। इसके ऊपर डाला है देसी घी। देसी घी को चारों तरफ अच्छे से लपेट लूँगी और एक चाकू लूँगी। तो इस तरीके से बीचों बीच से इस तरीके से आपने हल्का सा कट मार देना है। अब इसके बाद हमने ये जो मेथी है इसको अच्छे से ज़्यादा रखते हुए इसको फैला लेना है। खूब सारी मेथी रखिएगा ताकि मेथी का स्वाद आना चाहिए। तो जो भी स्टफ़ पराठा होता है उसकी जो स्टफिंग होती है ना, वो मेन चीज़ होती है। तो इस तरीके से अब हमने जब कट लगाया था वहाँ से इसको उठाना है और इस तरीके से इसको फोल्ड करते जाना है, इस तरीके से गोल आकार में। तो फोल्ड करते हुए हमने इसको वापस उस कोने तक ले आना है जहाँ पे कट लगा है। तो इस तरीके से हमने सारा अच्छे से फोल्ड कर लिया और ये हम इसको इस तरीके से खोलते हुए हल्का सा हाथ से प्रेस करते हुए इसको दबा देंगे। तो ये बढ़िया सा हमारा, ये देखिए कितने सारे लच्छे आ गए हैं इसमें। अब हम क्या करेंगे, इस पर लगाएंगे सूखा आटा। सूखा आटा थोड़ा सा इस पर ज़्यादा लगता है क्योंकि मेथी जो है ना पानी बहुत जल्दी छोड़ती है। तो इस तरीके से हमने थोड़ा सूखा आटा लगाते हुए हम इसको अच्छे से बेल लेंगे। और अगर आपसे बेलते वक्त इस तरीके से ना घूमे तो कोई बात नहीं, आप उठा उठा कर इसको इस तरीके से घुमा लीजिए। तो हमारा पराठा जो है एकदम बढ़िया सा बिल गया है। अब हम तवे के ऊपर इसको डालेंगे, पर पहले हम डालेंगे इसके ऊपर देसी घी। तो देसी घी डालने के बाद हमने ये पराठा डाल दिया है। पराठा कोई भी हो, स्टफिंग वाला हो चाहे वैसे हो, देसी घी में ही अच्छा लगता है। तो अब एक तरफ से ये पक गया है, इसको हम इस तरह से पलटा लेंगे और पलटाने के बाद हम इस पर लगाएंगे फिर से घी। और अगर आप लोग घी नहीं लगाना चाहते, आप ऐसे ही उलट पुलट करते हुए सेक लीजिए और नीचे उतार कर घी या बटर लगाकर खा लीजिए। तो अब दूसरी तरफ भी मैं घी लगाऊंगी और इसको अच्छा सा क्रिस्पी होने तक अच्छे से इसको सेक लूँगी ताकि ये अच्छा क्रिस्पी हो। और जो मेथी की खुशबू है ना, वो तो अभी से ही आ रही है। और कितनी सारी हमने इसमें स्टफिंग डाली है मेथी की। और ये देखिए लेयर्स देखिए इसकी, आप लोगों को इसकी लेयर दिख रही होंगी किस तरीके से इसकी लेयर्स है। तो ये देखिए इस तरीके से हर कोने में आपको मेथी का स्वाद आएगा। ऐसा नहीं है कि बीच में ही रखी हुई है और साइडों में कुछ नहीं है, सारी तरफ चारों तरफ मेथी है। तो इस तरीके से पराठा बनाकर ज़रूर खाइएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा, वीडियो को शेयर करिए। पराठा एकदम रेडी हो गया है। इस पर लगाएंगे देसी घी और देसी घी लगाने के बाद उसको हम इस तरीके से उठाकर हल्का सा, ये देखिए लेयर्स देखिए इसकी कितनी बढ़िया आई हैं, बहुत ही सॉफ्ट है। इस तरीके से हल्का सा हम इसको जैसे मरोड़ लेते हैं ऐसे करेंगे। और प्लीज़ इसको शेयर करिएगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कैसा लगा।